बहुत स्वागा थे आप लोगों का Chemistry क्लास में, मैं हूँ आपका Chemistry टीचर, सुनी लिया दो बच्चों, आज हमने टॉपिक लिया है विद्धोत्रनात्मक्ता बच्चों, ये एक अपने आप में बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है विद्धोत्रनात्मक्ता तो जल्दी समसमझने की कोशिश करेंगे बच्चों, विद्धोत्रनात्मक्ता क्या होती है बच्चों, याद कीजे, मैंने आपको सहसाईयों जग बंद के बारे में जानकारी दी थी सहसाईयों जग बंद बच्चों, मैंने आपको बताया था दो या दो से अधिक दो या दो से अधिक समान या भिन्न भिन्न पर माड़ूँ द्वारा बिन्न भिन्न पर माड़ूँ द्वारा बराबर मातरा में एलेक्ट्रोन का साजह से बना बंध क्या क्या लाता बच्चों सह सहियो जग बंध ठीक है मैं जश्ट रिकॉल कर रहा हूँ यह मैं आपको पहले डिस्क्राइब कर चुका था बच्चों अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको सह सहियो जग बंध की मैंने आपको प्रकार बताए थे और बच्चो इसके दो प्रकार है इसके दो प्रकार में सबसे पहला है सम नाभिकी है ठीक है सम नाभिकी और बच्चो दूसरा होता है वो है विशम नाभिकी ठीक है न विशम नाभिकी अब ये आपको बताने का सिर्फ इतना सा मेरा रीजन है बच्चों क्योंकि मुझे आपको विद्धोत्रनात्मक्ता समझानी है तो बच्चों याद रखें जो विद्धोत्रनात्मक्ता है इसको समझाने के लिए हमको सहसेज़क बंद से बंदे किसी योगी की आवशकता होगी और वो भी कैसा हो जो विशम नाब की सैसेवज़क बंद से बंदा हुआ हूँ तो विशम नाब की सैसेवज़क बंद से बंद यौगेक में हम विद्धोत्नागत्ता को समझ पाएंगे तो मैं जल्दी से उधारण के द्वारा आपको समझाता हूँ बच्चो अगर माल लीजे, मैं आपको HF का निर्मार समझा दूँ तो देखिए, हाल्ट्रोजन परमाडुक्रमंग 1, फ्लोरीन परमाडुक्रमंग 9 इसका एलेक्ट्रोनिक विन्यास 2 और 7, इसके अंतिम कोश में 7 एलेक्ट्रोन बच्चो हाल्ट्रोजन इसके पास 1 एलेक्ट्रोन प्लस फ्लोरीन इसके बाकोश में 7 एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और एक ये साथ बच्चो फाइनली क्या होगा? ये hydrogen इस फ्लोरीन के साथ एक एक electron का साजा करेगा और ये दोनों जुड़ेंगे और इस तरह से इनके बीच में एक बंद स्थापित होगा चुकि साजे का बंद जोड़ा है इसलिए एक electron hydrogen का और एक फ्लोरीन का इनके मद्ध में आकी स्थापित हो जाएगा सेस फ्लोरीन के electron उसके बाहकोश में रहने वाले हैं तो बच्चों इस तरह से ये जो एक HF का अड़ो हमने निर्मित किया ये HF का अड़ो सह सहयोजग बंद से सहयोजग बंद से बना हुआ है ये सहयोजग बंद से बना हुआ है अब समझने वाली बात है बच्चों चोकि यहाँ पर जो सहयोजग बंद है वो तो भिन परमारूं के बीच में है तो साजे का ये जो एलक्ट्रों जोड़ा है जिसको हम कहते हैं एलक्ट्रों जोड़ा या योग्म ये जो एलक्ट्रों जोड़ा है simple language में बोल देए इसको एकान की electron योगन तो बच्चों ये जो एकान की electron योगन है, electronों का जोड़ा है ये उस परमारू की और विस्थापित हो जाएगा उस परमारू की और विस्थापित हो जाएगा जिस परमारू के लिए हम देखेंगे उसकी आइनन उर्जा ठीके बच्चों उसकी आइनन उर्जा और उसकी electron बंदोता electron बंदोता के मान कैसे होंगे बच्चों ये मान उच्च होंगे ठीके तो जिनके लिए ये मान उच्च होंगे ये electron होगा जोड़ा उसकी और विस्थापित हो जाएगा और जब इस्थापित होगा तो उसके बाद का स्वरूप जो है वो ऐसा दिखेगा H F तो एलेक्टॉन का पेर उस पर खिसका तो ये इस तरह शिप्ट हो जाएगा बाकी किसी से इस एलेक्टॉन उस पर रहेंगे तो क्या होगा बच्चो जिसके पास एलेक्टॉन जोड़ा खिसकेगा वो आंशी ग्रूप से धानावेश जिस पर खिसक कर जाएगा वो आंशी ग्रूप से रनावेशित हो जाएगा और इस तरह से H F का जो अलो है ये कैसा हो जाएगा ये हो जाएगा दुरूवी मेरी बैस समझ में तो बच्चो एक धुरुवी अलू में साजे के एकांग की एलेक्टॉन योगम का उस परमाणू की और विस्थापित होना जिसकी आयन नूर्जा ये एलेक्टॉन बंदुता का मानुच्छ होता है इस एलेक्टॉन जोड़े की विस्थापित होने के इस गो बच्चो एलेक्टॉन बंदुता की कोई भी बहुत अच्छे जयाद रखी इकाई जो है वो नहीं होती इसकी कोई इकाई नहीं है यहनए अगर हम किसी भी तत्व के लिए उसकी अगर विस्थापित करेंगे ना तो हम उसकी कोई यूनिट नहीं बोल पाएंगे जैसे कि आपने देखा कि आईने नूर्जा की काई एलक्टॉन बोल्ट होती है एलक्टॉन बंदुता की काई मेगा एलक्टॉन बोल्ट होती है इसी तरह से अगर कोई आप से पूचे कि विद्धोत्रनात्मक्ता की क्या ही काई है तो इसकी कोई भी काई नहीं होती बच्चों में संक्चिप्त में आपको इसकी आवर्तिता आप भी बताने की कोशिश करूँगा तो विद्धोत रनात्मक्ता की आवर्तिता विद्धुत्रनात्मक्ता की आवर्तिता तो बच्छों विद्धुत्रनात्मक्ता की जब हम आवर्तिता की बात करें तो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ जब भी आवर्तिता की बात करेंगे तो हम दो स्थिती में बात करेंगे एक हम बात करेंगे वर्ग में जिसको मैं कहता हूँ वर्गा नुशार बच्चो मैं दूसरी बात करता हूँ आवर्थ में और मैं कहता हूँ आवर्था नुशार तो बच्चो वर्ग में वर्गा नुशार और आवर्थ में आवर्था नुशार तो सिंपल तरीकी से याद रखी कि आवर्थ में विद्धो त्रणात्मक्ता इसका मान क्या होता बच्चों घटता है ठीक है जब कि आवर्त में आप याद रखेंगे इसका मान बढ़ता है बहुत संग्चिप्त में याद रखें और कारण सारी वही होंगे बच्चों जो हमने की आईननुजार एलक्तौन बंदुता की संदर्भ में बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया ठीक है बच्चों विद्धुत रनात्मक्ता एक प्रमुक्ता रखता है बहुत महत्पूर इस्थान रखता है अपने टॉपिक में इसलिए आपको इस पर ध्यान देना होगा कि ये एक महत्पूर टॉपिक है और आपको इसको बहु लोग इसके कॉश्चन तयार करें आज की वीडियो में इतना ही बहुत जल्दी आप सुमलाकात होगी अगले वीडियो के से